हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। Class twelve chapter seven alternating current के लास्ट सेशन में आप सबका स्वागत है। और आज इस लास्ट सेशन में हम क्या पढ़ने वाले हैं, जैसा कि आप देख रहे हो, ट्रांसफार्मर। ये मूवी वाला ट्रांसफार्मर नहीं है, ये रियल वाला ट्रांसफार्मर है। आपने आ, अपने सब स्टेशन पे या कहीं एसी वायर्स देखी है क्या? एसी यहाँ एसी एसी वायर आ, आ, आके मतलब कि कनेक्ट करते हैं वो सब स्टेशन को, ठीक है, और वो पोल्स होते हैं ऐसे। ये एक्चुअली में क्या है, ये ट्रांसफार्मर्स है, ठीक है, और इसके अंदर भी जुड़ा हुआ होता है। ट्रांसफार्मर क्या है? Transformer are the device which convert one voltage value of AC to another value, ठीक है। अच्छा, आप बोलोगे सर एसी की तो वैल्यू चेंज होती रहती है, लेकिन मैं कौन सी वैल्यू की बात कर रहा हूँ? आरएमएस वैल्यू की। बच्चों, एसी वैल्यू कन्वर्ट करने की ज़रूरत क्यों पड़ी? तो देखिए, P is equals to V I, power is equals to voltage into current. अब जब हमें बहुत लंबा डिस्टेंस कवर करके, मतलब कि पावर प्लांट है वहाँ से दूसरे दूसरे जो टाउन है वहाँ पर हमें इलेक्ट्रिसिटी पहुँचाने के लिए हमें इतना ज़्यादा डिस्टेंस कवर करना पड़ता है, और पावर प्लांट पे जो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होती है उसका वोल्टेज लेवल और जहाँ पर हमारा मतलब कि हमारे घर के जो डिवाइसेस है वहाँ पर वोल्टेज की नीड सब डिफरेंट रहती है। तो इसका मतलब क्या है कि वो जो वोल्टेज हमने प्रोड्यूस किया और वो जो वोल्टेज हमें चाहिए वो तो सेम नहीं है। तो कन, तो कहने का मतलब क्या है, हमें कन्वर्ट करना पड़ेगा ना, समझ में आया कि नहीं? फॉर एग्जांपल, कोई इंफॉर्मेशन आपको चाहिए और वो इंफॉर्मेशन एग्जैक्टली जो आपको चाहिए वो चाइनीज़ लैंग्वेज में अवेलेबल है, लेकिन आप चाइनीज़ पढ़ नहीं पाते, तो सबसे पहले तो आपको क्या करना, क्या करना होगा, उस चाइनीज़ लैंग्वेज को अपनी जो लैंग्वेज इसको आप समझ सकते हो उसमें कन्वर्ट करना होगा ना। वही मैं बोल रहा हूँ कि जो वोल्टेज प्रोड्यूस हो रहा है वो हमें नहीं चाहिए, हमें कोई और वोल्टेज चाहिए, ठीक है। तो हमें क्या करना होगा, जो हमने वोल्टेज प्रोड्यूस किया है उसको कन्वर्ट करना होगा ना। तो उसको कन्वर्ट कौन करेगा, तो ये ट्रांसफार्मर कन्वर्ट करेगा, ठीक है। वन वोल्टेज टू अनदर। कितने टाइप के ट्रांसफार्मर है? दो। One is the step up transformer and second is the step down transformer. Step up transformer का मतलब क्या है? अप, अप का मतलब ऊपर, तो लो वोल्टेज को हाई वोल्टेज में जो कन्वर्ट कर देगा वो है स्टेप अप ट्रांसफार्मर। और स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर क्या है? जो हाई वोल्टेज को लो वोल्टेज में कन्वर्ट कर देगा वो है स्टेप डाउन, डाउन ट्रांसफार्मर, ठीक है। समझ में आया कि नहीं? मतलब कि क्या है कि स्टेप अप या स्टेप डाउन आप किसके बेस पे देखोगे? वोल्टेज के बेस पे। किसके बेस पे देखोगे?
वोल्टेज पे बेस पे। अगर देखो पावर है तो पावर हमें कांस्टेंट रखे तो वी आई, तो अगर हम वोल्टेज इंक्रीज कर रहे हैं तो करंट, वोल्टेज अगर इंक्रीज हो रहा है तो करंट क्या होगा, डिक्रीज होगा। तो इसका मतलब क्या है कि स्टेप अप ट्रांसफार्मर में अगर हम करंट की बात करें तो वो हाई करंट को लो करंट में कन्वर्ट करेगा, ठीक है। या ऐसा बोल सकते हैं कि स्टेप डाउन में वो लो करंट को हाई करंट में कन्वर्ट करेगा। मतलब कि अगर आपको करंट दिया है तो आप थोड़ा ना, मतलब कि सावधान रह के सोचना कि कौन सा ट्रांसफार्मर दिया है, स्टेप डाउन या स्टेप अप, ठीक है। स्टेप डाउन या स्टेप अप जानने के लिए हमें वोल्टेज देखना पड़ता है, मतलब कि वोल्टेज अप हो रहा है, बढ़ रहा है तो स्टेप अप ट्रांसफार्मर, और वोल्टेज अगर कम हो रहा है तो स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर, ठीक है। And it is working on the principle of mutual induction, या तो अगर बेसिक बोलो, बहुत बेसिक, तो E M I, electromagnetic induction, जो हमने पहले चैप्टर पढ़ा ना। ओके, आइए अब देखते हैं ट्रांसफार्मर दिखता कैसा है। अब देख रहे हो ये, ये किसकी डायग्राम है बच्चों, ट्रांसफार्मर की। जो ये ब्लू वाला है ये क्या है, सॉफ्ट आयरन कोर, जिसको हम ऐसे ई शेप के जो आयरन के पार्ट्स आते हैं, शायद आपने ऐसा देखा होगा ई शेप के, ठीक है। ऐसे ये, ये एक ऐसा आता है, मतलब कि इसको अगर आप ऐसे सामने अगर ऐसा करके दोनों को मिक्स कर दोगे तो आपको इस तरह कुछ दिखेगा पहला वाला, ठीक है ना। देखो ये बेटर है, ये बेटर है, ये बेटर नहीं है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर क्या है, देखिए ये जो ये पहली कोयल है, देखो ये प्राइमरी कोयल है, दिख रहा है आपको, उसके ऊपर क्या है, सेकेंडरी कोयल। प्राइमरी कोयल के साथ हम सोर्स कनेक्ट करते हैं और सेकेंडरी कोयल के साथ गैल्वेनोमीटर, ठीक है, स्टडी बेसिस के लिए। क्यों? क्योंकि प्राइमरी कोयल का मतलब वहाँ से हम इनपुट देते हैं और सेकेंडरी से हम आउटपुट लेते हैं। यहाँ पर भी प्राइमरी से हम क्या लेंगे, क्या देंगे प्राइमरी को इनपुट और सेकेंडरी को आउटपुट, ठीक है। देखो क्या होगा कि इसमें जो प्राइमरी में जो फ्लक्स चेंज होगा, क्या होगा, फ्लक्स चेंज होगा, वो फ्लक्स किसके साथ लिंक होगा, सेकेंडरी के साथ, ठीक है। बस यही प्रिंसिपल पे ये ट्रांसफार्मर काम करते हैं, ठीक है। बहुत ही सिंपल सा इसका फॉर्मूला का डेरिवेशन है, अच्छी तरीके से आप देखिए। उससे पहले एक चीज़ आप जान लीजिए, एनपी और एनएस। एनपी क्या है? NP is number of turn, number of turn in primary ठीक है, और N S number of turn in secondary, very simple, तो मैंने वो नहीं लिखा, अब समझ गए। अब देखिए अगर मैं ऐसा बोलूँ कि I P तो मतलब करंट इन प्राइमरी, अगर मैं ऐसा बोलूँ I S तो करंट इन सेकेंडरी, ठीक है। अगर मैं आई इन भी बोलूँ ना बच्चों तो भी आप प्राइमरी समझोगे, और आई आउट बोलूँ तो आप सेकेंडरी समझोगे। इनपुट सेक्शन मतलब प्राइमरी सेक्शन और आउटपुट सेक्शन मतलब सेकेंडरी सेक्शन। चलो समझ में आ गया, ओके। अभी देखिए क्या है, It is observed that flux linked with the winding is proportional to number of turns. देखो हमें पता भी है ये किस पे, किसके पास, आ, किसके प्रोपोर्शनल है, number of turns, that is phi proportional to N. तो हम क्या लिख सकते हैं, देखिए phi S upon phi P is equals to N S upon N P, ऐसा लिख सकते हैं। What is phi S? Flux linked with secondary winding, and, uh, phi P flux linked with primary winding. अच्छी तरीके से याद रखो, N S upon N P. Okay, तो phi S is equals to क्या होगा, N S upon N P into phi P हो सकता है। देखो ये सिंपल मैथमेटिकल रिलेशन है, इसलिए मैंने पहले आपको लिख के रखा है और एक्सप्लेन कर रहा हूँ, ठीक है। इसमें इतनी ज़्यादा दिमाग लड़ाने वाली कोई बात नहीं है, बहुत सिंपल है। अगर ये एग्जाम में आ गया तो सोचना कि आपका लक बहुत अच्छा है, आप इसको स्कोर कर सकते हो, स्कोरिंग टॉपिक है। Taking derivative on both side we get, अच्छा derivative with respect to T, with respect to T on both side we get. देखिए मैंने डेरिवेटिव लिया तो अभी d phi by d t क्या है, एप्सिलॉन एस है कि नहीं, कौन ये बोलता है, according to Faraday's law, according to Faraday's law. So minus epsilon S is equals to N S upon N P into minus epsilon P. तो देखो माइनस माइनस कट हो गया, तो हमें फॉर्मूला क्या मिला, epsilon S upon epsilon P is equals to N S upon N P. ये बहुत बढ़िया फॉर्मूला आ गया हमारे पास, ठीक है, जो कनेक्ट किसको करता है, वोल्टेज और नंबर ऑफ टर्न्स को, ठीक है। देखिए number of turns in secondary to the number of turns in primary is equals to R, उसे हम बोलेंगे ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो। क्या बोलेंगे बच्चों हम उसे, ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो। अगर ये रेशियो वन से बड़ा है, वन से बड़ा है, कहने का मतलब सेकेंडरी में नंबर ऑफ टर्न्स ज़्यादा है किससे, प्राइमरी से, तो वो हो गया कौन सा, स्टेप अप, ठीक है। और अगर सेकेंडरी में नंबर ऑफ टर्न प्राइमरी से कम है तो वो हो गया स्टेप डाउन, ठीक है।
Ideally there is no power loss in transformer, नहीं होता आइडियली, ठीक है। लेकिन uh, अगर प्रैक्टिकली देखें तो बहुत सारे लॉस होते हैं, हिस्टेरेसिस लॉस, फिर ये फ्लक्स लीकेज भी होता है, eddy current loss, joule loss, joule heat loss, ठीक है, ऐसे भी लूज लॉस होते रहते हैं। लेकिन अगर आइडियली देखें तो जितना पावर हमने इनपुट किया है उतना ही आउट आएगा। एक हाँ, एक देखो इस पॉइंट पे मैं एक बातचीत बात करना चाहूँगा कि स्टेप अप हो या स्टेप डाउन, बच्चे क्या कंफ्यूज होते हैं कि स्टेप अप है तो इसका मतलब आउटपुट पावर ज़्यादा है इनपुट से, क्या कोई नया पावर जनरेट किया? नहीं, ऐसा कर ही नहीं सकते, ठीक है। हम एनर्जी क्या हम क्रिएट कर सकते हैं? नहीं। स्टेप डाउन का मतलब क्या होता है? क्या आउटपुट पावर लो? नहीं, ये स्टेप अप और स्टेप डाउन वोल्टेज के लिए है बच्चों, किसके लिए है? वोल्टेज या तो करंट के लिए, ठीक है। ये हमने डिस्कस किया। स्टेप अप हो या स्टेप डाउन हो, अगर ideal trans step up transformer हो या आइडियल स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर हो तो पी इन और पी आउट दोनों इक्वल होंगे, ठीक है। ये बात अपने दिमाग में अच्छी तरीके से बिठा लो। अच्छा, पावर का फॉर्मूला वोल्टेज इनटू करंट, तो epsilon P into I P, तो यहाँ पर हम क्या बोल सकते हैं, epsilon S into I S. तो हमें क्या मिला देखो इस पर से, I P upon I S is equal to epsilon S upon epsilon P, ठीक है। और हमें पता है बच्चों क्या कि epsilon S upon epsilon P is equals to क्या है, N S upon N P, है कि नहीं, वो तो हमने पहले देखा। तो कंबाइनली हम क्या लिख सकते हैं, N S upon N P is equals to epsilon S upon epsilon P is equals to I P upon I S, ठीक है। इस रिलेशन को अच्छी तरीके से याद रख लो, ओके। तो आपके ट्रांसफार्मर के एग्जाम्पल आप अच्छी तरीके से सॉल्व कर सकते हो। अब आइए देखते हैं कि प्रैक्टिकली क्या है। Practically many types of losses are there, many types, okay. उसमें से कुछ मैंने लिखे है, एक हिस्टेरेसिस लॉस होता है, ठीक है, वो जो साइकिल में नहीं बोली ऐसा हमने मैग्नेटिज्म और मैटर में ऐसा कुछ डिस्कस किया था, ठीक है। क्या होता है कि ALTERNATING CURRENT है, चेंज होता रहता है, तो सॉफ्ट आयरन कोर है वो मटेरियल मैग्नेटाइज और डीमैग्नेटाइज होता रहता है ना, तो उसकी वजह से हिस्टेरेसिस लॉस होगा। फिर एडी करंट लॉस क्यों? क्योंकि फ्लक्स चेंज होगा तो एडी करंट प्रोड्यूस होगा, तो उसकी वजह से लॉस। फिर heat loss I square R, और फ्लक्स लीकेज थोड़ा सा होता है, ऐसा नहीं है कि प्राइमरी का पूरा का पूरा फ्लक्स सेकेंडरी में चला जाएगा, ऐसा भी पॉसिबल है कि थोड़ा सा फ्लक्स लीक हो जाए, ठीक है। तो ऐसे लॉसेस होते रहते हैं प्रैक्टिकल में। अब देखो एग्जाम्पल सॉल्व करते हैं ताकि आपको ट्रांसफार्मर के सारे कंसेप्ट क्लियर हो जाए, ठीक है। कंसेप्ट तो ऑलरेडी इतने ही थे, इससे ज़्यादा नहीं थे। देखो क्या है question, In ideal step up transformer, देखो कैसा है ideal. Input voltage is 110 volt. Input voltage का मतलब है वीपी, वीपी कितना है 110 volt and current flowing in secondary is 10 ampere. Okay, current flowing in secondary is 10 ampere. जो इंफॉर्मेशन दी है पहले मैं उसे लिख दूँगा। If transformation ratio is 10, transformation ratio का मतलब है N S upon N P is equals to 10। Calculate output voltage. Okay, चलिए आउटपुट वोल्टेज का मतलब वी एस फाइंड करना है, ठीक है। एंड करंट इन प्राइमरी मतलब हमें क्या फाइंड करना है, I P. Primary and input and output power मतलब हमें पी इन फाइंड करना है और दूसरा क्या फाइंड करना है, पी आउट, ठीक है। ओके, अभी हमारे पास रिलेशन क्या है बच्चों, N S upon N P is equals to V S upon V P, या तो epsilon S upon epsilon P लिख दो, कोई फर्क नहीं पड़ता, is equals to I P upon I S. Okay, अच्छा अभी N S upon N P is equals to हमें क्या दिया है, 10, तो वी एस क्या है वो हमें फाइंड करना है और वी पी हमें क्या दिया है 110 is equals to I P वो भी हमें फाइंड करना है और I S क्या दिया है 10। बच्चों अगर इन दोनों को आप पहले लेते हो तो इस पर से आपको वी एस मिल जाएगा कितना, 1100 वोल्ट, ठीक है। ये का आंसर हमारा आ गया वी एस। अभी आप इन दोनों को लेते हो, इसको और इस 10 को, तो I P भी आपको मिल जाएगा कितना, I P is equals to 100 ampere. Okay, सही में सिंपल है कि नहीं बच्चों? ओके, इनपुट पावर अगर हमें चाहिए तो input power is equals to voltage input V primary into I primary. V primary कितना है 110 और आई प्राइमरी कितना मिला अभी 100, तो क्या आएगा 11,000 वॉट, मतलब कि 11 kilo watt is equals to output power. क्यों? आइडियल स्टेप अप ट्रांसफार्मर है कि नहीं? स्टेप अप है इसलिए देखिए सेकेंडरी वोल्टेज ज़्यादा है, प्राइमरी वोल्टेज कम है। समझ में आया कि नहीं? So it is very simple. अगर आप आउटपुट पावर सॉल्व करना चाहते हो तो भी कर लो। आउटपुट पावर में क्या है, V S, V S into I S. Okay, I S कितना है 10 और वी एस कितना मिला 100, वहाँ 1100, तो 1100 इंटू 10 तो 11,000, तो 11 किलो वोल्ट मिल गया। So it is very simple, ठीक है। ओके, आइए एक और एग्जांपल सॉल्व करते हैं।
A power transmission line feeds input power at 2300 volt. Okay, मतलब कि VP कितना है 2300 volt to a step down transformer with its primary winding having 4000 turns. Okay, NP is equals to कितना है 4000. What should be the number of turns in the secondary? Okay, चलिए हमें क्या पूछा है NS. In the secondary in order to get output power at 230 volt. Okay, कितने वोल्ट पर चाहिए 230. ओके, हमारे पास रिलेशन क्या है NS upon NP is equals to VS upon VP. अच्छा वो करंट वाला नहीं लिखूँगा। Okay fine. So what is N S? N S is equals to क्या हम बोल सकते हैं V S upon V P into N P. Therefore N S is equals to, अभी वी एस कितना है 230 और वी पी कितना है 2300 इंटू एन पी, एन पी कितना है 4000। तो ये ज़ीरो ज़ीरो कट हो गया, एक ज़ीरो यहाँ कट हुआ, 23 23 get cut. So N S is equals to 400। कितने टन चाहिए 400। Okay, don't you think it is very simple? हम्म, ऐसे सम आ गए तो बहुत अच्छा है ना। देखो एक और sum. At a hydraulic power plant the water pressure head is at height of 300 meter. चलो कितनी हाइट से पानी गिर रहा है 300 metre. The water flow available is 100 metre cube per second. तो मतलब क्या है, ये हमें वॉल्यूम पर यूनिट टाइम दिया है, कितना 100 metre cube per second. If the turbine generator efficiency is 60%, efficiency कितनी है, efficiency is equals to 60%. Estimate the power available from the plant. बच्चों एफिशिएंसी 60% है, इसका मतलब क्या है कि पावर अवेलेबल कितना होगा 60% ऑफ इनपुट पावर। जितना इनपुट दिया है उसका 60% ही अवेलेबल होगा, बाकी सब लॉस। ओके चलिए तो फिर 60 into P input upon 100 करें। ओके तो 0.6 इंटू पी इनपुट करें। अभी पावर का फॉर्मूला एनर्जी अपॉन टाइम, यहाँ पर कौन सी एनर्जी है M G H upon time. अच्छा तो एम जी एच है तो हमारे पास मास तो है नहीं, तो हम क्या करेंगे उसको density into volume into G into H.
अपॉन टी उसमें कन्वर्ट कर दो। तो पॉइंट सिक्स ठीक into density of water thousand into volume per unit time दिया हुआ है। कितना? हंड्रेड। जी कितना दिया हुआ है? Nine point eight and H कितना दिया हुआ है? थ्री हंड्रेड मीटर, ठीक है। तो यहाँ पर चलो इसको सॉल्व करते हैं, कितना आउटपुट मिलेगा? Zero point six into nine point eight into three, zero point six. अच्छा मैंने रो रो कितना लिखा? हाँ, तो हमें आंसर मिला seventeen point six four into ten raise to ये three, three plus two five plus two seven, इतना वॉट मिलेगा। तो अच्छा मैं ऐसा बोलूँ one seventy six point four into ten raise to six watt मिलेगा। अच्छा मतलब कि वन सेवेंटी सिक्स मेगावाट, क्या ऐसा बोल सकते हैं? Nearly one seventy six megawatt. Okay, हाँ बहुत ज़्यादा है इतना पावर है। आपको पता है सरदार सरोवर योजना है ना नर्मदा के ऊपर, वो 200 मेगावाट जितना पावर जनरेट करता है। देखो अगर ज़्यादा पावर जनरेट करना है तो क्या होगा, क्या करना होगा, हमें एच है ना, ये एच उसको ज़्यादा करना होगा। तो वहाँ पर ऐसा बोला गया था कि उसकी हाइट को चलो ज़्यादा करते हैं ताकि कम टाइम में हम ज़्यादा पावर जनरेट कर पाएँ। लेकिन बाद में इश्यू हुआ था कि कुछ वहाँ पर तो मूवमेंट भी हुआ था, मेधा पाटकर ने मूवमेंट किया था कि आप उसकी हाइट अगर ज़्यादा करोगे तो पीछे जो गांव है वो पानी में, मतलब कि अगर वो टूट गया तो प्रॉब्लम हो सकता है, ठीक है। तो मतलब कुछ ऐसा इश्यू हुआ था, आप देख लेना। तो समझ तो आया ना कि क्यों हाइट बढ़ाना चाहते थे, क्योंकि पावर जनरेशन ज़्यादा हो, और वो पावर जनरेशन से हम क्या करते हैं, इलेक्ट्रिसिटी टाउन्स में पहुंचाते हैं। ओके, आइए अब ये नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं। इससे बच्चों आपको ट्रांसफार्मर का कंसेप्ट बहुत अच्छी तरीके से क्लियर हो जाएगा। ये एग्जांपल बहुत बढ़िया है, क्या लिखा है देखिए। A small town with a demand of 800 kilowatt electric power. चलो उसकी डिमांड कितनी है, 800 kilowatt electric power at a 220 volt is situated 15 kilometre away from electric plant generating power at 440 volt. तो यहाँ पर मैं ऐसा बोलता हूँ कि ये प्लांट है, ये कौन है, प्लांट, ठीक, और ये कौन है, टाउन। तो प्लांट से टाउन कितनी दूरी पे है, 15 किलोमीटर।
ओके, ठीक है, समझ में आया। अभी इस टाउन को कितना पावर चाहिए? 800 किलोवाट पी रिक्वायर्ड। मजा आएगा बच्चों, अच्छी तरीके से ध्यान रखना। 800 किलोवाट कितना पावर चाहिए। ओके, और कितने वोल्टेज पे? 220 वोल्ट। आपको पता ही होगा कितने वोल्टेज पे हमें चाहिए 220 वोल्ट। हाँ ओके, is situated 15 kilometre away. देखो इन दोनों के बीच में डिस्टेंस 15 किलोमीटर था है। Away, away from the electric plant generating power at 440 volt. अच्छा, तो ये कितने, कहाँ से कितना जनरेट कर रहा है? 440 वोल्ट पे जनरेट कर रहा है, लेकिन हमें तो चाहिए 220 वोल्ट पे, मतलब कि 440 वोल्ट को 220 वोल्ट में कन्वर्ट करना होगा। शायद ये दिमाग में आपका क्लियर हुआ होगा, हाँ ऐसा ही करेंगे, ठीक है। लेकिन देखते हैं आगे क्या कर सकते हैं। अभी क्या है देखिए, 440 वोल्ट है। The resistance of the two wire line carrying power is 0.5 ohm per kilometre. ओहो, रेजिस्टेंस कितना है? 0.5 पर किलोमीटर। तो इसको, इसका मतलब टोटल रेजिस्टेंस कितना हुआ? अगर आप सोच रहे हो 0.5 इंटू फिफ्टीन तो आप गलत सोच रहे हो, इंटू टू करना होगा, टू वायर लाइन है, ठीक है। तो 0.5 इंटू फिफ्टीन इंटू टू करो तो, अ, पॉइंट फाइव टू ज़ा, अच्छा पॉइंट फाइव टू ज़ा बहुत बढ़िया हो गया। चलो पॉइंट फाइव टू ज़ा वन, तो हमें मिल गया टोटल रेजिस्टेंस कितना, 15 ओम इन दोनों के बीच का। अच्छा, पर किलोमीटर ऐसा दिया है ना, इसलिए हमने ऐसा सॉल्व किया। The town gets power from the line through a four four, four thousand two twenty volt step down transformer. अच्छा, यहाँ पर एक ट्रांसफार्मर लगाया गया है जो 4000 से 220 वोल्ट कर देगा। 4000 से कितना कर देगा, 220 वोल्ट। कहने का मतलब क्या है कि यहाँ पर जो हमने ट्रांसफार्मर लगाया वो कैसा ट्रांसफार्मर लगाया बच्चों, step down transformer. Okay, at substation in the town. देखो टाउन में सब स्टेशन पे जो ट्रांसफार्मर लगाया हुआ है वो कौन सा है, स्टेप डाउन। कितना, 4220। कहने का मतलब 4000 को 220 में कन्वर्ट कर देगा। Estimate the line power loss in the form of heat. चलो हीट का लॉस कितना होगा, तो बच्चों हीट का लॉस होगा आई स्क्वायर आर, ठीक है। लेकिन सबसे पहले तो हमें आई तो कैलकुलेट करना होगा, ठीक है। आई कैसे सॉल्व करें, I I is equals to P upon V. Okay, power, power कितना है? 800 kilo watt, 800 into ten raise to three, ठीक, समझ में आया कि नहीं? और वोल्टेज कितना है? 4000। तो क्या आंसर आएगा? आ, देखते हैं। देखिए ये 4000 का ये कट हो गया, 800 अपॉन 4 तो 200 एम्पियर करंट आया। ओके, तो हीट लॉस देखते हैं, आई स्क्वायर तो 200 का स्क्वायर मतलब कि 4, उसके बाद बच्चों आई स्क्वायर आर, ये मैं फॉर्मूला रिप्लेस कर रहा हूँ, आर कितना 15, ओके तो 15 फोर ज़ा सिक्सटी और फिर एक दो, 15 फोर ज़ा सिक्सटी, ओके चलिए इतना हो गया, ये इतना वोट हो गया, समझ में आया कि नहीं? इतना वोट पर सेकंड ऐसा हम बोल सकते हैं, किलो वोट। ओके, अभी ये जो है इतना जूल पर सेकंड तो कितना है देखो, अगर मैं इसको वोट लिखूं तो तीन जीरो कट करूं तो 600 किलो वोट आएगा। अच्छा ये लॉस है बच्चों, इतना लॉस है, कितना? 600 किलो वोट, मतलब 800 किलो वोट चाहिए, ठीक है, 600 किलो वोट तो लॉस हो गया। ओ तो अच्छा देखिए ये, ये तो पहला सेक्शन था ए, ठीक है, इसका इतना भ्रष्टाचार हो गया। How much power must the plant supply assuming there is a negligible power loss due to leakage. अच्छा कोई और लॉस नहीं है हीट लॉस के सिवाय। अच्छा इसको चाहिए कितना? 800 किलो वोट, ठीक है। अगर यहाँ से 800 किलो वोट भेजते हैं तो क्या इसको 800 किलो वोट पहुंचेगा प्लांट से? नहीं, क्यों? 600 किलो वोट जितना तो लॉस हो जाएगा, तो हमें कितना भेजना है सोच, सोचा क्या आपने? ओके, तो पी सप्लाई, शायद आपको थोड़ा सा दिमाग में कैलकुलेशन आया होगा कि 600 किलो वोट जितना ऐड करके ही भेजते हैं, कितना 600 किलो वोट जितना ऐड करके भेजे तो हमें कितना भेजना पड़ेगा? 1400 किलो वोट। अगर इतना पावर भेजते हैं तो हम ऐसा बोल सकते हैं क्या कि हाँ, अब ऐसा हो सकता है कि अगर 600 किलो वोट पावर लॉस हो भी जाए तो भी टाउन को कितना मिलेगा? 800 किलो वोट। मेरी बात तो आपको समझ में आ रही है? हाँ। अभी सी देखिए, characterise the step up transformer at the plant. अच्छा ये 440 से डायरेक्ट, ये देखो 4000 है ना, लेकिन यहाँ पर तो पावर लॉस हो गया, तो यहाँ पर कितना, सॉरी वोल्ट पावर लॉस हो गया, बीच में पावर लॉस होगा हीट लॉस, हीट की वजह से, तो कितना मतलब कि हमें यहाँ पर ट्रांसफार्मर रखना होगा। अभी देखिए एक चीज़ और भी है, There is voltage drop in wire line. बच्चों वोल्टेज ड्रॉप तो होता ही है, रेजिस्टेंस है तो, तो V equal to I R, I कितना है 200 और रेजिस्टेंस कितना था 15, तो ये कितना हो गया 15 टू ज़ा 30, तो 3000 हो गया। ओके, 3000 वोल्टेज तो मतलब कि क्या होगा, डिक्रीज होगा, तो यहाँ पर आते आते 4000 होना चाहिए, तो यहाँ पे कितना होना चाहिए, अगर 440 से भेजेंगे तो 3000 चला जाएगा, तो मतलब कि यहाँ तक आ भी नहीं पाएगा। तो हमें यहाँ पर चाहिए थ्री थाउजेंड प्लस करके, मतलब कि यहाँ पर चाहिए 7000। कुछ समझ में आ रहा है आपको? 7000 वोल्ट है तो बीच में कितना लॉस हुआ, three hundred, three thousand volt जितना लॉस हुआ, तो यहाँ तक आते आते कितना हो गया 4000 वोल्ट। ठीक है, तो इसका मतलब क्या है, therefore step up transformer, step up transformer at plant is कहाँ 440 से कितना होना चाहिए 7000 वोल्ट। ठीक है, समझ में आएगा नहीं अच्छे तरीके से आपको, ताकि यहाँ आए तो वोल्टेज कितना 4000 ही रहे। ओके ओके, चलिए एक और एग्जांपल इस पर डिस्कस करते हैं। क्या है, do the same exercise as above with the replacement of earlier transformer by 40,220 volt step down transformer. अच्छा, और टाउन पे कितना ट्रांसफार्मर था, टाउन पे ये 4220 था ना, उसकी जगह पर हमें 4000 नहीं करना है, 40,000 करना है। कितना करना है, 40,000। और सारी कैलकुलेशन फिर से। ओके, तो रेजिस्टेंस तो चेंज नहीं होगा। यहाँ पर P upon V, तो 20 एम्पियर की जगह ये जो 200 एम्पियर है ना, ये ट्वेंटी, टू हंड्रेड एम्पियर की जगह 20 एम्पियर हो जाएगा। क्यों? It's very simple. देखो I is equals to P upon V, ठीक है, I is equals to P upon V, तो 800 किलो वोल्ट था अपॉन वोल्टेज, तो वोल्टेज कितना 40,000 है बच्चों। देखिए ये दो जीरो तो यहाँ कट हो गए और दो जीरो इसमें कट हो जाएँगे, तो एट तो और इधर कट होगा टू तो ट्वेंटी एम्पियर। सिर्फ ट्वेंटी एम्पियर करंट ही हमें चाहिए होगा। तो हीट लॉस कितना होगा? Heat loss I square R होगा, तो आई कितना है ट्वेंटी, तो ट्वेंटी का स्क्वायर कर देते हैं फोर हंड्रेड और ये हो गया फिफ्टीन, ठीक है। तो फिफ्टीन फोर ज़ा हो गया सिक्सटी और ये ज़ीरो दो ज़ीरो, तो मतलब कि सिक्स किलो वोल्ट जितना ही हीट लॉस होगा। कितना लॉस होगा बच्चों? बहुत कम लॉस होगा, सिक्स किलो वोल्ट जितना ही लॉस होगा। अगर उतना ही लॉस होगा तो इसका मतलब हमें जो सेंड करना है वो पावर भी कितना सेंड करना होगा हमें, सप्लाई पी सप्लाई भी सिक्स प्लस एट हंड्रेड मतलब कि एट ज़ीरो सिक्स किलो वोल्ट जितना ही सप्लाई करना होगा। समझ में आ रहा है ना आपको अच्छी तरीके से? और उसके बाद नेक्स्ट क्या है, देखिए अच्छी तरीके से नेक्स्ट क्या दिया है, C characterize the step up transformer at the plant. Okay, तो देखिए अब हम वोल्टेज लॉस भी यहाँ पर पहले गिन लेते हैं। तो V is equals to I R, तो I तो कितना था ट्वेंटी और R कितना था फिफ्टीन, तो फिफ्टीन टू ज़ा थर्टी, तो थ्री हंड्रेड हो गया। तो इसका मतलब क्या है कि हमें देखो यहाँ पर कितना चाहिए फोर्टी थाउजेंड और वोल्टेज ड्रॉप इसमें कितना होता है थ्री हंड्रेड, तो यहाँ पर हमें forty thousand three hundred volt ही चाहिए, ठीक है। मतलब कि ये सब एडवांटेज है बच्चों किसका, मेन तो ये सिक्स किलो वोल्ट जो पहले बहुत ज़्यादा हीट लॉस हो रहा था वो अभी कम हो रहा है, ठीक है। तो ये हमें चाहिए मेनली कि हीट लॉस क्या हो, कम हो, ताकि मतलब कि कोई प्रॉब्लम ना हो। इसीलिए तो हम बच्चों स्टेप अप और स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर का यूज़ करते हैं, ठीक है। तो आपको अच्छी तरीके से ये समझ में आया कि किस तरह हम ट्रांसफार्मर को यूज़ करते हैं या ट्रांसफार्मर की एप्लीकेशन या उसका प्रिंसिपल, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा ये चैप्टर खत्म हुआ and in the next session we are going to discuss electromagnetic wave. Okay, thank you and नमस्कार।